हेलो गाइस, तो क्या हाल चाल है आप लोगों का। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह हम OBS में वीडियो रिकॉर्ड करते हुए अपनी नॉइस की प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं, ऑडियो की नॉइस। जब हम वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं तो हमारे पास किस तरह नॉइस आती है और हम उसको बिल्कुल प्रॉपर तरीके से किस तरह ख़त्म कर सकते हैं। तो चलिए आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये है पहला सैंपल कि जब हम ये देखें, मैं PUBG खेल रहा हूँ, PUBG के अंदर हम जब वीडियो को चलाते हैं तो अब देखो आपको जो बैकग्राउंड में नॉइस सुनाई दे रही है, तो ये मेरा पंखा भी चल रहा है और ये मैं विदाउट सिर्फ अपने हेडफोन के मैं माइक यूज़ कर रहा हूँ। तो आपकी इस तरह ये प्रॉपर पीछे से नॉइस आएगी। मैं एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ। अब मैं आपको नॉइस रिमूव करके दिखाता हूँ। हम करेंगे क्या, हेलो गाइस, तो हाँ जी, तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस सेटिंग के बटन को प्रेस करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर जाएंगे फ़िल्टर में। फ़िल्टर में मैंने यहाँ पर लगाए हुए हैं अपने पांच फ़िल्टर। तो आपने सबसे पहले कंप्रेसर का फ़िल्टर लगाना है। फ़िल्टर ऐड करने का मैं आपको लोगों को तरीका बता देता हूँ। सबसे पहले आपने जाना कहाँ है, ये जो प्लस का साइन आपको नज़र आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके सारे फ़िल्टर आ जाएंगे। तो जो जो आप चाहते हैं फ़िल्टर आपने वो वो लगा देने हैं। आपने मेरे जैसी सेटिंग करेंगे तो आपका माइक पीछे से प्रॉपर वॉइस ख़त्म हो जाएगी। अब देखें मेरे पास यहाँ पर पंखा भी चल रहा है और भी साइडों से गेट ओपन है, बाहर से शोर आ रहा है, तो फिर भी मेरी वॉइस देखो आपको काफ़ी हद तक क्लियर नज़र आ रही है और मेरे बिल्कुल नॉर्मल से माइक हैं, कोई अच्छे वाले माइक नहीं है। तो आपने करना क्या है, यहाँ पर कंप्रेसर यूज़ करना है, उसकी रेशो रखनी है टेन और थ्रेशोल्ड रखना है माइनस एटीन, अटैक रखना है सिक्स, रिलीज़ कर देना है सिक्सटी एम एस और आउटपुट गेन ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो रख देना है। उसके बाद आपने गेन रख देना है ज़ीरो पे, ये नॉर्मल रहेगा। उसके बाद noise gate में आपने क्लोज थ्रेशोल्ड में आ जाना है माइनस थर्टी टू पे और ओपन थ्रेशोल्ड में आ जाना है माइनस ट्वेंटी सिक्स पे। फिर आ जाना है नॉइस सप्रेशन पे। नॉइस सप्रेशन को आपने बिल्कुल नहीं छेड़ना, बस इसको ऐसे लगा देना है। ये थोड़ा सा सीपीयू के ऊपर वर्क करता है और आपकी नॉइस को भी कंप्लीट रिमूव कर देता है। लिमिटर लगा देना है। लिमिटर से ये फ़ायदा होता है कि जब आप बोलेंगे तब आपका माइक ऑन होगा और आपकी वॉइस क्लियर जाएगी। तो थ्रेशोल्ड को माइनस सिक्स पे रखना है और रिलीज पे सिक्सटी पे रख देना है और इसको आपने कर देना है क्लोज। और इसके बाद आपने और क्या चीज़ अप्लाई करनी है, सेटिंग के ऊपर प्रेस करना है, राइट क्लिक। उसके बाद आपने जाना है एडवांस ऑडियो प्रॉपर्टीज़ में। यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर क्या नज़र आ रहा है, माइक और ऑक्स नज़र आ रहा है। ये वो चीज़ है जो मेरा हेडफोन का माइक है, ये वो शो हो रहा है, ठीक है। इसको आपने कर देना है टेन।
टेन कर दें, ट्वेल्व कर दें, फोर्टीन कर दें या एट रख लें। इससे क्या होता है, जब हम बोलते हैं तो आपकी नॉर्मल वॉइस होती है, मतलब उतनी ही आवाज़ होती है जितनी वो कैप्चर करता है। इससे क्या होगा कि वो नॉर्मल से आपकी वॉइस को थोड़ा सा अप ले जाएगा, आपकी वॉइस थोड़ा क्लियर और ज़्यादा नज़र आएगी, चाहे आप आराम से भी बोलें। तो इसका एक ये फ़ायदा है। तो यही आपने सेटिंग कर लेनी है जिससे आपकी नॉइस अच्छी हो जाएगी, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो please like share and comments कर दीजिएगा। और अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया, पहली दफ़ा आया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और इस तरह की मैं बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आता रहूँगा। अब नेक्स्ट मैं रोज़ तकरीबन इस तरह की एक ना एक वीडियो लेकर आता रहूँगा। अगर आपको इस बारे में कोई और वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट्स कर दें, मैं उसके हिसाब से वीडियो बनाता रहूँगा। अल्लाह हाफिज़।